हलो आज है 29 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी कमपनी के बारे में जिसको लेकर ये चर्चा है कि आने वाले समय में शायद या चांसिस काफी जाद हाई है कि गूगल यहाँ पर अपना निवेश कर सकता है और बहुत बड़ा निवेश कर सकता है सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियो से जब काफी जादा हल्प करेंगे तो चले शुरू करते हैं तो जिस कमपनी की बात हो रही है उसका नाम है भारती एटल 595 रुपए का ये शेर है और अगर आप में चनल को रेगूलर फॉलो करते हो तो भारती एटल के उपर कई सारे वीडियो से बना चुका हूँ आप दिसे ते हैं कि इसी साल मई महिने में जब 536 का शेर था तब भी मैंने कहा था कि खरीदारी का मौका है मुझे ये शेर महंगा नहीं लग रहा है क्योंकि देखे वोड़ाफॉन आइडिया का स्ट्रगल कहीं न कहीं एटल और जियो के लिए फाइदे मन्शावित हो सकता है दोनों ही सूर्तों में अगर वोड़ाफॉन आइडिया सर्वाइव करता है तो भी फाइदा है दूपता है तो भी फाइदा है क्यों वो मैं आपको एक्स होना जरूरी है अब होता क्या है कि एडल जब लंबे समय तक बढ़ता नहीं तो काफी लोग अपना पेशन्स यहां पर लूस कर जाते हैं और कहते हैं यह बहुत ही बेकार शेर है यह तो मैं अगें कहूंगा पेशन्स होना जरूरी है इस कंपनी में अगर आप खरीदारी करत है तो और जैसे कि मैंने कहा की वोड़ाफोन आइडिया की स्ट्रगल क्यों इनके लिए फाइदमत साबित हो सकती है अगर वोड़ाफोन आइडिया डूब जाता है किसी वजह से मतलब जो करजा नहीं चुका पा रहा है काफी जादा जो करजा बढ़ चुका है अगर बेस है वो डेफिनिटली दूसरे नेट्वरक को तलाश करेंगे उसके लिए काफी सारा आप्शन मिलेंगे और जो बड़े प्लेयर से दो वो एड़ेलोड जीओ ही है उसके अलावा भी और भी कई सारे है बी एसनल से लिकर कई सारे है लेकिन मेंली जो दो बड़े ऑप्श देने पड़ेंगे और अगर स्पेशली वो नहीं कर सकते कि किसी एक कंपनी को दे तो वो नियमों में बदलाव करेंगे और अगर नियमों में बदलाव होते है ऐसे में तो याद रखे उससे कई सारी कंपनियों को फायदा होगा और उसमें ये भी कंपनी शामिल लेकिकि इ आज इनकी fundraising के options को लेकर board meeting होने वाली है और एक और बड़ी ख़बर है वो ये है कि Airtel may soon get several thousands of crore investment from Google, Google से बहुत जल्दी इनको बड़ा investment मिल सकता है, आज देखे, Airtel might soon get an investment from Google which could run into several thousand of crore as per media reports, both the companies are already in advanced stage of discussion and negotiate since last year, तो media report है कहते कि पिछले साल से इन दोनों के बीच में negotiation चल रही कि भाया हम invest करेंगे लिए किस तरीके से करेंगे उसको लेकर, The report suggests the investment from Google into Airtel can be quite a large amount, बहुत ही बड़ा investment यह हो सकता है, आप देखे तो Google ने already Jio में 34,000 करोड रुपे का investment करके रखा हुआ है, ठीक है, It remains to be seen what are the underlying dynamic because the Jio and Google already partner कर चुके हैं, ठीक है, अब यह rival company Airtel में किस तरीके से निवेश करेंगे, उसी को लेकर वागिए इतने महिनों से दोनों के बीच में discussion चल रहा है, अब भारती Airtel is already looking to raise capital so that it can invest it on its 4G network around the country to increase capacity, Jeffrey believes that since there is no urgent need of raising cash, the Telco is likely to assuming that it will need a large capacity network to hold all the Vodafone Idea customers that come in way, तो देखें, यहाँ पर क्या हो रहा है, Vodafone Idea के बहुत सारे customer, अगर Vodafone Idea सर्वाइव नहीं करता हो, जो जिस तरीके से panic फैला हुआ हुआ है, ठीक है Vodafone Idea को लेकर, तो लोग जो Vodafone Idea के network को switch कर रहे हैं, तो हो सकता है कि इतने सारे customers को संभालने के लिए वह या उनको large capacity चाहिए network के लिए, तो वहाँ पर एटल जो हो अपना पैसा spend करने वाली, आने वाले समय में, तो आप देखें, तो cash भी इसलिए वो लोग raise कर रहे हैं, कि large capacity of network चाहिए इतने सारे customers को संभालने के लिए, और इसी के लिए, तो जो सरका का करजा है, अगर बड़ा investment गूगल से आता है, तो जो सरका का करजा इनको चुकाना है, वो भी चुका देंगे, और दूसरी बात, कि वहाँ जो investment को करनी है, 4G और 5G networks में, इतने सारे customers को संभालने के लिए, वो भी कर सकते हैं यह, तो प्लान तो बड़ा अच्छा है, और आज इनकी board meeting भी होने वाली है, fundraising को लेकर, बार्दी अटेल की, और अगर मैं आपको चार्ट पर ले चलो, तो पिछले एक महिने में, इसके shares में, तकरीबन 10% का growth नजर आया है, 540 रुपे से सीधा 635 तक पहुंच गया था, लिए उसके बाद गिरावट आई हैं यह, आपर आप देखिए, एक साल में अगर देखिए, तो पिछले एक साल में 16% का ही growth है, लेकिन, लेकिन, जब भी ये नीच गया है, 400 रुपे के आसपास, 500 रुपे के आसपास जब भी गया है, एक बड़ी रफतार से दोड़ा है 600 रुपे तक, वापस तूटा, वापस तेजी, वापस तूटा, वापस तेजी, 500 रुपे का जो लेवल है, वो खास करके मुझे काफी ज़ादा पसंद आता है, यहाँ पर क्योंकि वहाँ से चांसिस बहुत ज़ादा हाई है, कि यह रिकवर करेगा, करेगा, करेगा ही, आप देखें, लॉंग टर्म में भी, तीन साल में भी, 71% का ग्रोथ है, 260 रुपे का शेर था, डेफिनिटली तेजी बनी थी, 600 रुपे तक पहुंचा, करोना काल में तूट गया, दुबारा बाउंस बेक दिखाई, दुबारा तूटा, का जो स्ट्रगल है, वो कही ना कहीं, एट एल और जीगों के लिए भाया, कह सकते हैं कि अपरच्टिनीटी बन सकती है, लार्ज केब शेर है, 3,0,000,000 करोड से भी जाधा का है, 1,5,000,000 करोड से भी जाधा का है, इतना ही नहीं, प्रमोटर के पास, 35.80% की holding है 18.12% की holding FIS 12.86% की holding mutual fund 6% की holding insurance company और generally जो बहुत बड़ी holding है वो कही न कहीं देखने को मिल रही है बागी के पास इतना ही नहीं अगर मैं आपको shareholding pattern की ठीक से अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ तो अभी भी अगर देखा जाए तो 97% analyst भारती अटल में खरीदारी करने की सला देते हुए नजर आ रहे है holdings की मैं बात करूँ तो holdings 55.86% की holding promoter के पास है 12.86% की holding mutual fund 7.59% की holding domestic institution के पास है 18.12% की holding FIS के पास है और retail वालों के पास जो कहते है retail भाया आपके पास कुछ नहीं है 5.58% की holding retail investors और others के पास उसमें भी जो retail वालों के पास है 1.80% की holding है मतलब हो क्या रहा है यहां पर कि retail वालों के पास कोई बड़ी holding है ही नहीं जो बड़ी-बड़ी holding है वो बड़े-बड़े fund houses लेकर बैठे हुए है प्रमोटर लेकर बैठे हुए है तो retail वालों के पास कोई जादा बड़ी holding देखने को नहीं मिल रही है और पिछले कुछ quarter से उतनी ही holding है जितनी पहले थी और उसे को retail वाले manage करके चल रहे है तो देखो मैं इतना ही कहूंगा ऐसा नहीं हो रहा है कि retail वाले बहुत जादा खरीदारी करे रहे बड़े fund houses बिक्वाले करे जी नहीं बड़े fund houses जहां थे वहीं पर है retail वाले भी जहां थे वहीं पर है कोई जादा changes यहां पर देखने को नहीं मिल रहे है और अगर सब कुछ सही रहा जो Google के investment की बात करे या फिर कोई और भी बड़ा investment आता है तो याद रखे retail के लिए बहुत ही बैतरीन चीज़ होगी एक बड़ा fund जो इनके पास आएगा वो इनको help करेगा जो करजा है उसको चुकाने में और तो और जो 4G और 5G network के लोग लगाने की सोच रहे है और इनकी अपनी capacity बढ़ाने की बात हो रही है उसके लिए इनको काफी ज़ादा मज़द मिलेगी इसकी वज़े से overall भारती आटेल पसंद जरूर आता है वो लगता है कि काफी positive रहने वाला है क्योंकि आने वाले समय में Jio और Airtel यही दो बड़ी company आपको नज़र आएगी टेलिकॉम market में word of an idea रहेगी लेकिन अगर सबकु सही रहा तो ही रहेगी तीसे टेलिकॉम company वनना मुझे chances थोड़े से कम नज़र आते हैं उसके long term की में अगर बात करू ठीक है short term में तो अभी भी word of an idea को कुछ नहीं होने वाला है सरकार किसी तरीके से बचाने की कोशिस ज़रूर करेगी लेकिन long term में मुझे लगता है कि जो chances है वो भारती आटेल और में लगते बता सकते हैं थैंक यू